छत्तीसगढ़ के बारे में कहा जाता है कि वहाँ पे तीन चुनाव BJP इसलिए बाजी मारने में कामयाब रही थी क्योंकि अजीत जोगी उसकी गाहे बगाहे मदद कर जाते थे। क्या इस बार के चुनाव में अजीत जोगी और BSP फैक्टर ने काम नहीं किया? मैं आपको बताऊंगा। मैं हूं विद्याशंकर तिवारी, इंडिया न्यूज़ के डिजिटल चैनल इन खबर के लिए। इस बार BJP ने वहां पे महज पंद्रह सीटें जीती है, जबकि अड़सठ सीटें जो गई है वो कांग्रेस के खाते में गई है। इस बार भी अजीत जोगी और BSP फैक्टर ने काम किया है। यदि इस यह फैक्टर काम नहीं करता तो BJP का छत्तीसगढ़ में सफाया हो जाता। पंद्रह में से केवल तीन सीटें ऐसी है जो BJP जीत पाती, यानी कि यदि अजीत जोगी और मायावती की पार्टी वहां पर चुनाव नहीं लड़ती या कुछ बागी नहीं होते तो सिर्फ BJP तीन ही सीटें निकाल पाती। वो ती, तीन सीटें कौन सी हैं? मुख्यमंत्री Raman Singh जो है राजनांदगांव से जो चुनाव जीते हैं उनके और उनके विरोधी करुणा शुक्ला जो अटल बिहारी वाजपेयी की भतीजी हैं और उनके विरोध में खड़ी थी, उनके बीच में अच्छा खासा गैप है और जो तीसरे नंबर पे हैं वो गैप उसकी भरपाई नहीं कर पा रहा, लिहाजा वो चुनाव निकाल सकते थे या निकाला उन्होंने। दूसरे उनके मंत्री जो है बृजमोहन अग्रवाल, उन्होंने अच्छी मार्जिन से जीत की है, लगभग सत्रह हज़ार से उन्होंने जीत की है, तो वो सीट निकाल सकते थे। और तीसरी जो सीट है वो विद्यारतन भसीन का है वैशाली नगर से, उनके और उनके दूसरे प्रतिद्वंदी के बीच में भी अच्छा खासा गैप है। इन तीनों सीटों को छोड़ करके बाकी जो बारह सीटें BJP जीती है वो जो है अजीत जोगी और BSP के मदद से जीती है, यानी कि इनके कैंडिडेट ने इतने वोट लिए एंटी इनकम्बेंसी वाले कि BJP को सीटें निकालने में आसानी हो गई। तो ये बारह सीटें कौन कौन सी है मैं आपको बता रहा हूँ। ये पहली सीट है कुरुद, जहाँ से कि BJP रमन सरकार में मंत्री थे अजय चंद्राकर, उनको बहत्तर हज़ार नौ सौ बाईस वोट मिले हैं, और जबकि वहाँ के कांग्रेस के जो बागी निर्दलीय थे उसने साठ हज़ार छः सौ पाँच वोट लिए। अंदाज़ा लगाइए कि यदि कांग्रेस का बागी नहीं होता तो उनका क्या हाल होता। और इस तरह से वो सेकेंड नंबर पर रहे और यहाँ पे जो है कांग्रेस जो है थर्ड नंबर पर रही और बागी ने जो है वोट काट करके, कांग्रेस ने वोट काट करके अजय चंद्राकर को जीत सुनिश्चित की है। ठीक इसी तरह से धमतरी में जो है आ, आ, वोट उनको BJP के जो वोट मिला है वो मिला है तिरसठ हज़ार एक सौ अंठानवे और जो कांग्रेस को वोट मिला है वो बासठ हज़ार सात सौ चौंतीस, और जबकि निर्दलीय आनंद पवार जो कि कांग्रेस के बागी थे उन्हों उनको मिला है उनतीस हज़ार एक सौ तिरसठ और उनको जीत मिली है जो BJP के कैंडिडेट को महज चार सौ चौंसठ वोटों से मिली है। तो सोचिए कि यदि यहाँ पे बगावत करके चुनाव लड़ने वाले आनंद पवार उनतीस हज़ार एक सौ तिरसठ वोट नहीं काटते तो उसका क्या हाल होता।
ठीक इसी तरह से अकलतरा में BJP के कैंडिडेट को मिले हैं साठ हज़ार पाँच सौ दो और BSP के कैंडिडेट को मिला है अंठावन हज़ार छः सौ अड़तालीस और कांग्रेस को मिला है सत्ताईस हज़ार छः सौ सड़सठ, यानी कि BSP ने यहाँ पे उनकी जीत सुनिश्चित की है। ठीक इसी तरह से बेलतरा में BJP के रजनीश कुमार सिंह को मिला है उनचास हज़ार छः सौ एक और कांग्रेस के राजेंद्र साहू डब्बू को मिला है तैंतालीस हज़ार तीन सौ बयालीस और जनतागढ़ जनता कांग्रेस छत्तीसगढ़ के अनिल टाह टोह को टाह को मिला है अड़तीस हज़ार तीन सौ आठ और इनकी जीत हुई है महज BJP कैंडिडेट की बासठ सौ उनसठ वोटों से, यानी कि यहाँ पे यदि अनिल टाह नहीं होते तो BJP सीट नहीं निकाल सकती थी। ठीक इसी तरह से दंतेवाड़ा में भीमा मंडावी को मिले हैं BJP के कैंडिडेट जो है सैंतीस हज़ार नौ सौ नब्बे और कांग्रेस के देवती कर्मा जो कि महेंद्र कर्मा की वाइफ है, जिनको कि नक्सलियों ने 2013 में मार दिया था बहुत सारे कांग्रेस नेताओं के साथ, उनको मिले हैं पैंतीस हज़ार आठ सौ अट्ठारह और सीपीआई को मिले हैं बारह हज़ार एक सौ पंचानवे। यदि यहाँ पे सीपीआई नहीं होती तो ये दंतेवाड़ा से BJP के भीमा मंडावी कतई नहीं जीत सकते थे, क्योंकि उनकी जीत हुई है महज इक्कीस सौ बहत्तर वोटों से। ठीक इसी तरह से बिंद्रा नावागढ़ की बात करें तो वहाँ पे भी BJP और जो कांग्रेस के उम्मीदवार हैं उनके बीच में यदि सोलह हज़ार का अंतर है तो पता चलता है कि छत्तीस जनता छत्तीसगढ़ कांग्रेस ने वहाँ पे उन्नीस हज़ार वोट काटा है, इसलिए ये इस अंतर को पाट करके किसी तरह से जीत पाए हैं। इसी तरह से भाटापारा की बात करें तो BJP कैंडिडेट वहाँ पे शिवरतन शर्मा को मिले हैं तिरसठ हज़ार तीन सौ निन्यानवे और कांग्रेस के उम्मीदवार सुनील महेश्वरी को मिले हैं इक्यावन हज़ार चार सौ नब्बे, जबकि जनता छत्तीसगढ़ कांग्रेस के चैतराम साहू को मिले हैं पैंतालीस हज़ार नौ सौ सात। अब सोचिए कि यदि तीसरा कैंडिडेट नहीं होता तो फिर इनका क्या हाल होता, जीत का अंतर केवल बारह हज़ार है। इसी तरह से बिल्हा से बिल्हा में BJP कैंडिडेट धर्मपाल कौशिक को मिला है चौरासी हज़ार चार सौ इकतीस और कांग्रेस को मिला है संतावन हज़ार नौ सौ सात, छब्बीस साढ़े छब्बीस हज़ार वोटों के अंतर से इनकी जीत हुई है। लेकिन इतना ही वोट आ, जो आ, जोगी की पार्टी है उसने काटा है, उनतीस हज़ार छः सौ तेरह वोट मिले हैं। यदि यहाँ पे एक कैंडिडेट नहीं होता और कांग्रेस के उम्मीदवार के साथ ये वोट जुड़ जाता तो कतई BJP नहीं जीत पाती। ठीक इसी तरह से मुंगेली में पुन्नूलाल मोहले को जो है मिला है साठ हज़ार चार सौ उनहत्तर, ये BJP कैंडिडेट है। कांग्रेस के राकेश पात्रा को इक्यावन हज़ार नौ सौ बयासी और जोगी की पार्टी के चंद्रभान बारमते को मिला है बत्तीस हज़ार दो सौ संतावन और BJP कैंडिडेट को यहाँ जीत हुई है सिर्फ आठ हज़ार चार सौ सत्तासी वोट से, यानी कि यहाँ पे भी यदि जोगी का उम्मीदवार नहीं होता तो BJP कतई नहीं जीत पाती। ठीक इसी तरह से मस्तूरी है जहाँ पे डॉक्टर कृष्णमूर्ति गांधी जीते हैं, सड़सठ हज़ार नौ सौ पचास वोट मिले हैं उनको और BJP के हैं वो, और BSP के कैंडिडेट को मिले हैं तिरपन हज़ार आठ सौ तैंतालीस, वहाँ पे दूसरे नंबर पे रहा है, तब जाकर के ये जीत पाए। कांग्रेस यहाँ तीसरे नंबर पे आ गई थी, दिलीप लहरिया तिरपन हज़ार छः सौ बीस, महज चौदह हज़ार वोटों से जीत पाए हैं। ठीक इसी तरह से रामपुर में ननकी राम कंवर को मिला पैंसठ हज़ार अड़तालीस वोट और जोगी की पार्टी के कैंडिडेट फूल सिंह को मिला छियालीस हज़ार आठ सौ तिहत्तर वोट। इनकी जीत हो रही है लगभग जो है बीस हज़ार के आस, अठारह बीस हज़ार के आसपास। और कांग्रेस के वहाँ पे जो ये इनके जो कैंडिडेट है जोगी की पार्टी के, उसको मिला छियालीस हज़ार आठ सौ तिहत्तर। यदि ये कांग्रेस में जाकर के जुड़ जाता तो कतई BJP का कैंडिडेट जो है यहाँ से नहीं जीत पाता। और ठीक इसी तरह से एक और सीट है जांजगीर चांपा, वहाँ पे भी जो है जीत का महज अंतर है। BJP के नारायण चंदेल को मिला है चौवन हज़ार चालीस, कांग्रेस के कैंडिडेट को मिला है मोतीलाल देवांगन को उनचास हज़ार आठ सौ बावन, लगभग चार हज़ार से जीत हुई है। और वहीं पे BSP के कैंडिडेट ने लिया है तैंतीस हज़ार पाँच सौ पाँच। तो आप अंदाज़ा लगाइए कि BSP ने और जनता कांग्रेस छत्तीसगढ़ ने इन बारह सीटों पे इतना ज़बरदस्त वोट हासिल किया, इतना वोट काटा, एंटी इनकम्बेंसी का जो वोट था वो अपने खाते में खींचा, तब जाकर के बारह कैंडिडेट BJP के जीत पाए हैं और कुल पंद्रह जीत पाए। और यदि ये फैक्टर काम नहीं करता तो BJP का छत्तीसगढ़ में सूपड़ा साफ था। तो ये है BJP के पंद्रह सीटों का एनालिसिस। तो आप ऐसी खबरों के लिए देखते रहिए हमारा डिजिटल चैनल इन खबर और उसे सब्सक्राइब कीजिए।